Subscribe the channel and press the bell icon for upcoming videos. Hello friends, welcome to my channel Pharmacology Concepts by Rajesh Choudhary, and in this video I will discuss about the basic organic chemistry of the anthracene. तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे anthracene के बेसिक organic chemistry के बारे में, मतलब हम बात करेंगे उसके बेसिक फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में, केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में, synthesis के बारे में और बेसिक यूजेस के बारे में। बात करें इस टॉपिक की तो अगर आप फार्मेसी के स्टूडेंट हैं तो थर्ड सेमेस्टर के यूनिट नंबर फोर आपके organic chemistry टू का, जिसमें आपके हैं polynuclear hydrocarbons. तो polynuclear hydrocarbons में बेसिकली पांच ड्रग आपको पढ़ने हैं। पहला है आपका है नेफ्थलीन, जो कि हमने ऑलरेडी बात कर चुके हैं। सेकंड है आपका anthracene, थर्ड है आपका फिनांथ्रीन, फोर्थ है आपका डाइफिनाइल मीथेन, फिफ्थ है आपका ट्राइफिनाइल मीथेन। तो ये आपका सेकंड ड्रग है anthracene, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे जो है शॉर्ट क्वेश्चन या लॉन्ग क्वेश्चन दोनों आ सकते हैं। And if you want to watch my previous videos regarding the organic chemistry, you can check the description box below or by using this link. So now let's discuss about the topic. So anthracene, बात करें anthracene की तो भी ये भी एक तरीके से polynuclear hydrocarbons हैं। मीन्स ऐसे हाइड्रोकार्बन्स जिसमें मल्टीपल रिंग्स होते हैं, मल्टीपल जो आपके न्यूक्लियस हैं वो अटैच्ड होते हैं, उनको हम बोलते हैं polynuclear hydrocarbons. ये एक तरीके से तीन बेंजीन रिंग का फ्यूजन से बना हुआ है। बात करें हम लोग नेफ्थलीन की, उसमें दो रिंग से बना होता है या आपके थ्री रिंग से बना होता है। So this is the basic structure of the anthracene. बात करें इसकी नंबरिंग की तो नंबरिंग हम जो है यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं, one two three four five six seven eight और नाइन और टेन, ठीक है। क्योंकि हमने देखा था आपके नेफ्थलीन के केस में कि one two three four five six seven eight, इसलिए हम ऐसे ही रखा गया है। इसका भी कुछ रीजन है, इसकी डिटेल हमने ऑलरेडी बात कर चुके हैं फर्स्ट वाले क्लास पे। बात करें हम इसकी प्रॉपर्टीज़ की तो जो आपके नंबर खासकर ये वन है, ये एट है, ये फिफ्थ है और ये फोर्थ है, तो इनकी प्रॉपर्टी लगभग सेम होती है, इसलिए हम इनको अल्फा पोजीशन भी बोल सकते हैं। ये सब क्या है, अल्फा, ठीक है। बाकी बात करें हम लोग, ये आपका जो सेकेंड है, थर्ड है, सिक्स है और सेवन्थ है, इनकी प्रॉपर्टी सेम होती है, इसलिए हम इनको बीटा कार्बन या बीटा पोजीशन भी हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो उसी वजह से हम नॉमेनक्लेचर कर सकते हैं। और बात करें हम नाइन्थ और टेंथ की, तो नाइन्थ और टेंथ की प्रॉपर्टी एक जैसी होती है, इसलिए हम उनको गामा पोजीशन भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो नॉमेनक्लेचर उस वे पे होता है आपका। जैसे कि बात करें हम लोग इस केस में, ये आपका क्या है, पोजीशन नंबर नाइन पे ब्रोमो या ब्रोमीन ग्रुप जुड़ा हुआ है, इसलिए हम इसको बोलते हैं नाइन ब्रोमो anthracene, या फिर हम बोल सकते हैं इसको गामा ब्रोमो anthracene. सिमिलरली आपके जो पोजीशन नंबर वन पे जुड़ा हुआ है सल्फोनिक एसिड, इसलिए हम इसको anthracene वन सल्फोनिक एसिड या फिर अल्फा anthracene सल्फोनिक एसिड भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये आपका पोजीशन नंबर टू है और ये आपका पोजीशन नंबर क्या है, सेवन है, इसलिए हम इसको बोलते हैं anthracene two seven di sulphonic acid, ठीक है। बात करें हम इस ड्रग की तो ये आपका है anthraquinone. Anthraquinone is the most important derivative of the anthracene, जो कि हम आगे पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। इसको हमको पढ़ना डिटेल में। तो इस तरीके से इसका नॉमेनक्लेचर किया जाता है, नंबरिंग इस इस वे पे होता है। बात करें इसके हम बेसिक प्रॉपर्टीज़ की तो आपका जो ये जो anthracene है वो कलरलेस सॉलिड होता है। इसका जो मोलिकुलर फार्मूला है वो होता है आपका C C fourteen H ten, ठीक है। इसी बेस पे जो उसका मोलिकुलर वेट है वो होता है approximately one seventy eight gram per mole. जो मेल्टिंग पॉइंट्स हैं वो होते हैं अप्रोक्सीमेटली टू एटीन मतलब दो सौ अठारह सेंटीग्रेड, और आपका जो बी पी है या बॉइलिंग पॉइंट्स हैं वो होते हैं आपके थ्री फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड पे, ठीक। और बात करें इसके अपीयरेंस की तो ये आपके कोल टार में भी हमको मिलता है, लगभग एक परसेंट हमको मिलता है कोल टार से। और आपके जो ये जो कंपाउंड्स हैं anthracene, उसको हम अगर यूवी लाइट में रखेंगे तो वो ब्लू फ्लोरेसेंस शो करेगा, मतलब blue fluorescence appearance in the U V light, ठीक है। बात करें हम उसकी सोलबिलिटी की तो ये वाटर में इनसोल्युबल हैं, जितने polynuclear hydrocarbons हैं सारे सारे मैक्सिमम जो हैं वाटर इनसोल्युबल होते हैं, और आपके जो बेंजीन है या इथर है या अल्कोहल है उनमें ये आपके इजीली सोलुबल होते हैं, ठीक है। So these are the basic physical property and the structure and nomenclature of the anthracene, ठीक है। And if you want to note please take a screenshot, then I will discuss the synthesis procedure of the anthracene. चलिए हो गया, ओके। तो आपका जो फर्स्ट प्रोसीजर है वो है आपका फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शंस। मीन्स हम फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शंस की हेल्प से हम आपके anthracene डेरिवेटिव्स को या anthracene को हम बना सकते हैं। बात करें फ्रीडल क्राफ्ट की तो उसमें खासकर हम लोग एल्काइलेशन प्रोसेस यूज़ करते हैं। उसमें बेसिकली हम बेंजीन ले सकते हैं, उसमें आपका जो एसिटाइल क्लोराइड है जो कि एसाइलेशन के लिए है, या फिर बात करें हम लोग एल्काइल क्लोराइड की, उसको हम ले सकते हैं। कैसे लेंगे हम देखते हैं। तो हम इसमें पहले लेते हैं आपका बेंजाइल क्लोराइड का हम यूज़ करेंगे और उससे हम फिर anthracene बनाएंगे। तो ये आपका रिएक्शन है आपके फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन के हेल्प से। तो ये आपका क्या है, आपका बेंजाइल क्लोराइड है, ये आपका बेंजिल ग्रुप है, ये क्लोराइड है इसलिए बेंजाइल क्लोराइड हो गया। इसको ले सकते हैं हम लोग बेंजाइल क्लोराइड, ठीक है। तो इसमें जो है आपके H, यहाँ पे H है, यहाँ पे H है, तो ये एच सी एल और एच सी एल जो है, यहाँ का जो H है और Cl ये निकल जाएंगे और ये H और Cl निकल जाएंगे, और जो ये हैं एक तरह से बॉन्ड क्रिएट हो जाएगा इस तरीके से, और आपका anthracene प्रोड्यूस होगा, ठीक है। इसके अलावा एक और रिएक्शन है उसको हम देख लेते हैं। तो सेकेंड है आपका बाय the phthalic anhydride, ठीक है। तो ये आपका बेंजीन है, उसमें हम थैलिक एनहाइड्राइड यूज़ करेंगे, मतलब एक तरीके से आपका एसाइलेशन प्रोसेस है या आपका एल्काइलेशन प्रोसेस है। तो इसमें जो है आपका जो ये H है यहाँ पे ये जो हैं यहाँ पे अटैक करेंगे और अल्टीमेटली क्या होगा, फिर ये जो है आके आके बाइंड अप हो जाएंगे, एच यहाँ से बाइंड हो जाएगा, तो क्या बनेगा आपका बेंजीन, सी ओ ओ बेंजीन और आपका सी ओ ओ एच, ठीक है। ये सी ओ है, एच यहाँ पे आके बाइंड अप हो गया, तो ये बन गया एक तरह से ऑर्थो बेंजोइल बेंजोइक एसिड। ये जो कंपाउंड्स हैं ये आपका बेंजोइक एसिड है, ये यहाँ से जो है ये आपका बेंजोइक एसिड है, ये क्या है आपका, ये आपका बेंजोइल है, इसलिए ऑर्थो, ये ऑर्थो पोजीशन है, ये पहला है, नंबर टू है इसलिए ऑर्थो है, तो ऑर्थो बेंजोइल बेंजोइक एसिड, ठीक है। तो ये आपका O H है, H है, ये इजीली जो है वाटर निकल सकता है इजीली, इसलिए अगर हीट करेंगे in the presence of H two S O four जो कि डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स हैं, तो इजीली एक तरीके से यहाँ से ओ एच टू ओ बाहर निकल जाएगा और ये बॉन्ड बन जाएगा और क्या बनेगा, एंथ्राक्विनोन, इस तरीके से, ठीक। तो ये हो गया आपका एंथ्राक्विनोन। तो एंथ्राक्विनोन इस तरीके से इसका डेरिवेटिव ही है, इसका ऑक्सीडाइज्ड प्रोडक्ट है। अगर हम एंथ्रा anthracene का को ऑक्सीडाइज करेंगे तो एक तरीके से वो एंथ्राक्विनोन बनेगा, ऑक्सीडेशन करेंगे करेंगे तो, और उसका अगर रिडक्शन करेंगे तो वापस वो anthracene में कन्वर्ट्स हो जाएंगे। तो ये आपके दो इंपॉर्टेंट रिएक्शन हैं आपके anthracene बनने के, जो कि है आपका फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन, ये आपका एल्काइलेशन है, आपका एसाइलेशन है। इसको नोट कर लीजिए पहले, फिर हम बात करते हैं कुछ और रिएक्शंस के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट हैं और भी सिमिलर ही हैं एक तरीके से। चलिए हो गया, ओके, ठीक है। सेकेंड है आपका एल्स रिएक्शंस, ये भी सिमिलर हैं आपके जो बात करते हैं फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन के प्रोसेस में वही होता है लगभग। इसमें हम यूज़ करेंगे ऑर्थोबेंजोइल टॉलविन, ठीक है। ये आपका टॉलविन है, ये आपका ऑर्थो पोजीशन पे बेंजोइल है, ठीक है। इसका हम करेंगे ऑक्सीजन करेंगे तो क्या बनेगा आपका, ये C H three C O H बन जाएगा और क्या बनेगा ऑर्थोबेंजोइल बेंजोइक एसिड, जो कि ऑलरेडी हमने देख चुके हैं। फिर इसलिए ये आपका वाटर जो है निकल सकता है और आपका बनेगा एंथ्राक्विनोन। फिर इसको हम करेंगे रिडक्शन करेंगे तो क्या बनेगा आपका anthracene. तो बहुत ही ईजी प्रोसीजर है। थर्ड है आपका डाइस एल्डर रिडक्शन, उसको भी हम देख लेते हैं, ठीक। आपका नेक्स्ट है आपका डाइल्स एल्डर रिएक्शन, जो कि हमने ऑलरेडी आपके नेफ्थाक्विनोन के रिएक्शंस में देख चुके हैं। हम इसमें लेंगे वन फोर नेफ्थाक्विनोन को हम रिएक्शन कराएंगे आपके ब्यूटाडाइन से एसेंशियल टू के प्रेजेंस में माइनस फिफ्टी डिग्री सेंटीग्रेड पे, तो ये बन जाएगा आपका एंथ्राक्विनोन। फिर एंथ्राक्विनोन को कैसे करेंगे ऑलरेडी पता है। एंथ्राक्विनोन का हम जिंक डस्ट के साथ में रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, रिडक्शन होगा और बनेगा आपका anthracene, इस तरीके से। तो ये तीन मेजर रिएक्शंस हैं। पहले आपका फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन, सेकंड आपका एल्बेस रिएक्शन जो कि ऑलरेडी ये है, थर्ड है आपका डाइल्स एल्डर रिएक्शन। ये आपके तीन रिएक्शंस मेन हैं आपके anthracene के प्रोडक्शन के लिए, उसके synthesis के लिए, ठीक है। इसको नोट करने के लिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले, फिर हम बात करते हैं आगे इसके chemical reactions के बारे में जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और एक तरह से सेम होंगे आपके बेंजीन या फिर नेफ्थलीन जैसा, बस उसमें जो पोजीशन है, जो रिएक्टिविटी है वो अलग अलग हो सकती है अलग अलग सॉल्वेंट के केस पे, जिसको बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए, ठीक है। चलिए हो गया, ओके।
सो फर्स्ट है आपका E S R reactions means electrophilic substitution reactions, जिसमें आते हैं आपके हेलोजिनेशन है, सल्फोनेशन है, नाइट्रेशन है, फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन और एसाइलेशन है। ठीक है, बात करें हम इस रिएक्शंस की, थोड़ा सा डिफरेंट होगा, जो पोजीशन है anthracene का वो डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है। जैसे कि बात करें हम लोग anthracene के बारे में, तो ये आपका बेसिक structure है anthracene का। ठीक है, तो आपका जो पोजीशन है ये आपका नंबर वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ये सेवन, ये एट और नाइन और टेन। अगर कोई भी इसमें ई एस आर रिएक्शंस कराएंगे तो अगर उस सॉल्वेंट जो है मीडिया है नॉन पोलर होंगे, अगर हम नॉन पोलर सॉल्वेंट के केस में ई एस आर रिएक्शंस कराएंगे तो प्रिफरली वो नाइन्थ पोजीशन पे ऐड होगा, मीन्स नाइन ब्रोमो anthracene आपके, ठीक है, नाइन हेलो anthracene, इस तरीके से बनेगा, नाइन पोजीशन पे जुड़ेगा। करने का मतलब ये है अगर हम उसको पोलर सॉल्वेंट के केस में रिएक्शन कराएंगे तब जाके वो आपके वन पोजीशन पे या टू पोजीशन पे अटैच्ड होगा। जैसे कि बात करें हम लोग anthracene one sulphonic acid, anthracene two sulphonic acid, ठीक है, तो पोलर के केस में वन या टू और नॉन पोलर के केस में नाइन पोजीशन पे, ये आप याद रख लीजिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये इससे क्वेश्चंस आपके ऑब्जेक्टिव्स में आते हैं। ठीक है, अब देख लेते हैं हम लोग रिएक्शन के बारे में। तो पहला है आपका हेलोजिनेशन रिएक्शन। तो फर्स्ट है आपका हेलोजिनेशन रिएक्शन, इसमें हम ब्रोमीन यूज़ करेंगे, लेकिन जो आपके सॉल्वेंट है वो क्या होगा, नॉन पोलर होगा, सी सी एल टू या सी सी एल फोर मतलब कार्बन टेट्राक्लोराइड या फिर carbon disulphide C C S two. अगर हम इसके प्रेजेंस में यूज़ करेंगे तो आपका जो प्रोडक्ट है वो बनेगा नाइन डेरिवेटिव बनेगा, जो क्या होगा आपका नाइन ब्रोमो anthracene या फिर गामा ब्रोमो anthracene. अगर इसको हम पोलर में करेंगे, जैसे कि सल्फोनेशन रिएक्शंस हैं, तो उसमें अलग टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, लो टेम्परेचर पे अलग बनेगा और हाई टेम्परेचर पे अलग बनेगा, मतलब अल्फा या बीटा हो सकता है या फिर मतलब वन या टू हो सकता है। देख लेते हैं इसको कैसे होगा वो। सेकेंड आपका सल्फोनेशन रिएक्शन। ठीक है, ये आपका सल्फोनेशन रिएक्शन, इसमें हम कंसंट्रेटेड एच फोर यूज़ करेंगे इसे रिएक्टेंट, और आपका कैटलिस्ट भी यही है, लेकिन अलग टेम्परेचर पे अलग प्रोडक्ट बनेगा, जैसे कि हमने ऑलरेडी बात कर चुके हैं। अगर हम लो टेम्परेचर पे यूज़ करेंगे तो आपका क्या बनेगा, वन सल्फोनिक एसिड डेरिवेटिव बनेगा, मतलब anthracene वन सल्फोनिक एसिड बनेगा इस तरीके से। पोजीशन नंबर वन है। और अगर हम उसको हाई टेम्परेचर पे ले जाएँ तो क्या बनेगा आपका anthracene टू सल्फोनिक एसिड, इस तरीके से। ये बहुत ईजी है। थर्ड है आपका नाइट्रेशन प्रोसेस। नाइट्रेशन प्रोसेस में सिमिलर होता है इस तरीके से, उसमें हम नॉन पोलर सॉल्वेंट यूज़ करेंगे तो क्या बनेगा, नाइन नाइट्रो anthracene. ठीक है, ये हो गया आपका नाइट्रेशन प्रोसेस। इसमें हम लोग H N O three concentrated nitric acid use करेंगे एज ए रिएक्टेंट, और एच टू एस ओ फोर एक तरीके से कैटलिस्ट होगा, ऑलरेडी आपको पता है। इसमें भी आपका नाइन पोजीशन पे अटैक होगा, इसलिए आपका नाइन नाइट्रो anthracene बनेगा। अब आते हैं हम लोग फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन रिएक्शन के बारे में, उसमें भी सेम होगा। अगर हम non polar non polar use करेंगे तो क्या बनेगा आपका नाइन नाइन पे अटैक होगा, और अगर हम पोलर करेंगे तो आपका क्या होगा, आपके वन या टू हो सकते हैं। ठीक है, तो ये भी तरीके से नॉन पोलर सॉल्वेंट यूज़ करेंगे, ये भी आप मेंशन कर लीजिएगा, नॉन पोलर सॉल्वेंट। फोर्थ आपका फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन।
इस तरीके से ये आपका फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन रिएक्शन, इसमें हम C H three C O C L use करेंगे, आपके A L C L three use करेंगे, ठीक है, ऐसे कैटलिस्ट। और जो सॉल्वेंट होगा नॉन पोलर होगा, मतलब आपके सी सी एल फोर या सी सी टू हो सकता है। तो हम बनेगा क्या बनेगा आपका नाइन बनेगा, मतलब नाइन एसिटाइल anthracene बनेगा। उसी को अगर हम पोलर सॉल्वेंट के साथ यूज़ करेंगे जैसे कि नाइट्रोबेंजीन है तो बनेगा आपका वन एसिटाइल anthracene. ये आपका डिफरेंस है। सेम होगा आपके एल्काइलेशन प्रोसेस पे, वो भी देख लेते हैं हम लोग। तो ये आपका फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन रिएक्शन, इसमें हम C H three C L use करेंगे, सर रिएक्टेंट आपका A L C L three catalyst है। इसको अगर हम नॉन पोलर सॉल्वेंट जैसे कि सी एच टू वगैरह है उसमें यूज़ करेंगे तो क्या बनेगा आपका नाइन बनेगा, मतलब नाइन मिथाइल anthracene बनेगा। सिमिलर को अगर हम पोलर सॉल्वेंट यूज़ करेंगे नाइट्रोबेंजीन के साथ में करेंगे तो क्या बनेगा आपका वन मिथाइल anthracene, मतलब ये मिथाइल जो है यहाँ के वाइंड अप हो जाएगा। तो ये कुछ basic E S R reactions हैं आपके anthracene में। कुछ और रिएक्शंस होंगे जैसे कि आपका रिडक्शन और ऑक्सीडेशन, वो भी इंपॉर्टेंट है, उसको भी हम देख लेते हैं। इसको नोट करने के लिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर हम बात करते हैं oxidation and reduction reactions of the anthracene. चलिए हो गया, ओके। तो ये है आपका रिडक्शन रिएक्शन, इसमें भी रिड्यूस होगा, मतलब जो आपका हाइड्रोजनेशन होगा एक तरीके से हाइड्रोजन एडअप होगा आपके नाइन और टेन पोजीशन पे, तो क्या होगा आपका nine ten di hydro anthracene, क्योंकि इस पे जो है एक्स्ट्रा हाइड्रोजन एडअप हो चुके हैं। ये हो गया आपका रिडक्शन। सेकंड है आपका ऑक्सीडेशन, मतलब थर्ड है आपका ऑक्सीडेशन। तो ये आपका ऑक्सीडेशन रिएक्शंस, इसमें हम जो है sodium by sorry sodium dichromate या पोटेशियम डाइक्रोमेट यूज़ कर सकते हैं। आपके एच फोर के साथ मिश्रण कराएंगे तो क्या बनेगा आपका नाइन टेन एंथ्राक्विनोन। तो ये एंथ्राक्विनोन डेरिवेटिव है, एंथ्राक्विनोन आपके कंपाउंड्स हैं। एंथ्राक्विनोन बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल्स हैं आपके फार्मेसी को लेकर, फार्मेसी फार्मेसी मतलब आपके फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री को लेकर बहुत सारे ड्रग इससे बन सकते हैं, बहुत सारे इसका जो उपयोग है हम हमारे लिए, जो हम आगे बात करेंगे। इसको नोट करने के लिए आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर हम बात करते हैं इसके बेसिक यूजेस के बारे में, क्या इसके बेसिक यूजेस हैं आपके anthracene डेरिवेटिव्स के, ठीक है। चलिए हो गया, ओके, ठीक है। इसके यूज़ को आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। जो पहला यूज़ है वो है आपका वुड प्रिजर्वेटिव। इसको हम वुड प्रिजर्वेटिव रूप में यूज़ कर सकते हैं, मतलब हम लोग वुड के जो वार्निश वगैरह करते हैं, पेंट वगैरह करते हैं, उसमें जो प्रिजर्वेटिव यूज़ करते हैं उसमें यूज़ कर सकते हैं। सेकंड आपका इंसेक्टिसाइड्स। थर्ड है आपका synthesis of the various dyes and the drugs. तो बहुत सारे ड्रग्स और डाइस के synthesis में भी यूज़ कर सकते हैं। फोर्थ है आपका used as a scintillator for the detector of high energy photons, electrons and alpha particles, ठीक है। फिफ्थ है आपका डेरिवेटिव्स, मतलब anthracene derivatives like anthraquinones are used as a purgative like emodin. आपकी जो इमोडिन है, एलो इमोडिन है, वो एक तरह से परगेटिव रूप में यूज़ कर सकते हैं, वो भी एंथ्राक्विनोन Anthracene या एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड्स हैं। उसके अलावा आपका स्पाज्मोलाइटिक्स लाइक एलिजेरिन्स, एलिजेरिन्स जो हैं एक तरीके से आपका एंथ्राक्विनोन का ही पार्ट पार्ट है, उसमें रिंग्स होते हैं, एक तरीके से आपके स्पेज्मोलाइटिक्स में यूज़ कर सकते हैं। सेकेंड है आपका कैथरेटिक्स। नेक्स्ट है कैथरेटिक्स। कैथरेटिक्स का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आपका एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड्स हैं, जो कि आपका लेक्सेटिव परगेटिव में हम यूज़ कर सकते हैं, मतलब आपके जो स्टूल फॉर्मेशन या स्टूल को जो है बाहर निकालने में हेल्पफुल करता है। इसके अलावा this derivatives are also used as a anti malarial, anti H I V, anti fungal, anti bacterial, anti viral, hepatoprotective and the diuretic action. तो ये सब उनके सारे यूज़ हैं आपके एंथ्राक्विनोन या anthracene डेरिवेटिव्स के, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। इसको भी नोट करने के लिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए। And in my upcoming class I will discuss the detailed organic chemistry of the anthraquinone, that is the anthracene derivative. And if you like my videos, please press the like button, share with your friend, and any feedback please comment on the comment section that motivates me for the upcoming videos. In last, thank you, keep watching.